हाई एवरेवन वर्कम बैक टू मैं चानल मैं हो जू मेरे चैनल क्वीन अफ़न 516 में अब सभी लोग एक पहाट तेक्स बाकत करती हूँ तो आज जो मैं करने वाली हूँ वो है अप लोग के लिए एक केम लाई हूँ मैं इंट्यूशन टेस्ट की चो कि आप लोगों की रॉंग बनाने वाली है ऐसी अगर टेस्ट आप करते रहो तो एक टाइम जाके आपको खुदी मैसूस होगा और आप देखते ही पकर लोगे और आपकी इंट्यूशन आपको मितलब जोडों से जवाब दे देगी ठीक है तो ये टेस्ट अगर आप लोग को पसंद आए तो मैं लाती रहूंगी तो वो मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना अगर आपको पसंद आए और ऐसी टेस्ट चाहिए तो तो कैसे करने वाली हूँ मैं थ्री स्टेप्स फॉलो करोगी अच्छी से जुने यहां थ्री स्टेप्स फॉलो करोगी जहापर ये होगी फर्स पर से आप बहुत सारे देख पा रहे हो कि यहां स्टोन्स तो मैं यहां से थ्री स्टोन पिक करूंगी और स्पोस्ट मैं पिक कर रहेूं ये ये एंड ये ओके? तो इन में से आप लोगों को समझना होगा कि मैं इन में से कौनसी स्टोन को पिक करूँगी अगर आपकी इंट्यूशन आपको सही जवाब देती है और मैं वही स्टोन पिक करती हूँ यानी कि आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रोंग है यह होगी first step सेकेंड यहाँ पर से मैं कुछ लेटर्स ले लेती हूँ वन, टू, एंद थ्री और इसको रख देती हूँ साइट पे तो इन थ्री लेटर्स में से मैं कौन सी लेटर को चूज करूँगी आपको ये पकरना है ये होगी स्टेकंड स्टेप और यहाँ पर जो कार्ड्स है, ठीक है यहाँ पर एक कार्ड मैं एक्ड करूँगी वो है ये सदेन विल्ट का कार्ड और मैं इसको घुमा दूँगी और आपको पकरना है कि कौन सी कार्ड सदेन विल्ट की है अगर वो निकलता है सदेन विल्ट की तो भाईया एकदम intuition perfect जा रही है अगर नहीं निकलता है तो समझ लो कि आप लोगों को ये practice जारी रखनी है I hope मैंने आपको clarity दे दिया है और समझा दिया है अभी start करते है तो आपकी जो first step है आपके सामने मैं रख देती हूँ ये three stones और अभी आप pause कर सकते हो और देखो कि आपका intuition कौन सा stone कह रहा है कि मैं कौन सी stone को choose करोगी मुझे मैं नहीं पता मैं थोड़ी सी देख लेती हूँ उसके बार तो मैं उठाने वाली हूँ this one क्योंकि मैं जे clear words बहुत पसंद है ये बहुत ज़्यादा pull कर रहा था देखो कितना clear है बहुत ज़्यादा मुझे बहुत पसंद है तो ये हो गई first tip तो जिन लोगों ने भी first tip में इसको choose किया है तो आपकी intuition आपको सही से guide कर रहा है और मुझे comment box में जरूर बताईएगा ठीक है I hope अपने चुन लिया है तो मैं उठाने वाली हूँ F ओके F F सिर्णा मुझे सनाई दे रहा है flower तो या अपको मैं flower देती हूँ रुको ये लो अगर आपने F को choose किया है तो ये हो गई है second step और अभी आते है third step में जो कि ये है कि वो sudden wealth और मैं इसको थोड़ी से घुमा देती हूँ लीजे मैंने कट दिया है अभी आप देख लीजे कि आपको ये card number 1 है ये 2 है ये 3 है तो कौन सी card हो सकती है sudden wealth वाली तो आपको वो देखनी है थोड़ी सी pause कर सकते हो ठीक है मैं cards open कर जाई हूँ ओके so first card है no जिन्होंने one card को choose किया है उनके लिए है no नहीं निकला second card है ओके फिर से no and third card है yay जिन लोगोंने third option को choose किया है वो जीत गया है तो मुझे जरूर बताना कि आपको 3 में से कितना मिला और आप लोगों की intuition कितना powerful है तो ऐसे अगर आप games चाहते हो और अपनी intuition को strong करना चाहते हो तो आप वो भी comment box में मुझे बताना कि हाजुई लाते रहो तो मैं ऐसे लाते रहूंगे आप लोग के लिए ओके तो चलो बाबाई टेक केर